Anupam Kher का जन्म 7 मार्च 1955 को शिमला में हुआ था। उनके पिता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में एक क्लर्क थे। Anupam Kher ने अपनी शुरुआती पढ़ाई शिमला से की थी। उन्हें स्कूल के समय से एक्टिंग करने का शौक था। वो हर फ़ंक्शन में हिस्सा लेते थे। हालाँकि Anupam Kher का मानना है कि शुरुआत में लोग उनकी एक्टिंग को पसंद नहीं करते थे। स्कूल की पढ़ाई पूरी करने के बाद धीरे धीरे उन्होंने एक्टिंग की पढ़ाई करना शुरू की। इसके बाद उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ़ ड्रामा में एडमिशन लिया। Anupam Kher ने बतौर मुख्य अभिनेता हिंदी सिनेमा में अपनी शुरुआत साल उन्नीस सौ चौरासी में सारांश से की थी। इस फ़िल्म में उन्होंने पैंसठ साल के एक बूढ़े का रोल किया था, जिसे पर्दे पर खूब पसंद किया गया। फ़िल्म सारांश के लिए Anupam Kher को फिल्मफेयर में बेस्ट एक्टर का पुरस्कार मिला था। इसके बाद उन्होंने कई फ़िल्मों में काम किया।
दर्शन कुमार एक भारतीय फ़िल्म कलाकार हैं। वह मुख्यतः हिंदी फ़िल्मों में दिखाई देते हैं। उन्होंने अपने हिंदी सिनेमा करियर की शुरुआत फ़िल्म मैरी कॉम से की थी। यह फ़िल्म एक बायोपिक थी। इस फ़िल्म में उन्होंने मैरी कॉम के पति की भूमिका अदा की थी। इस फ़िल्म में उनके बेहतरीन अभिनय के लिए उन्हें दर्शकों और आलोचकों के काफ़ी सकारात्मक टिप्पणियाँ मिली। इसके बाद वह नवोदित निर्माता अभिनेत्री अनुष्का शर्मा की फ़िल्म एन एच दस में नज़र आए। दर्शन बड़े पर्दे के अलावा छोटे पर भी अपने अभिनय से धमाल मचा चुके हैं। वह छोटे पर्दे के लाइफ के देवों के देव महादेव में भी नज़र आ चुके हैं।
16 जून 1950 को Mithun Chakraborty का जन्म हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई कोलकाता से की थी। उनका शुरू से ही अभिनय की ओर रुझान था। यही वजह थी जो Mithun Chakraborty अभिनय की पढ़ाई करने Pune film and television institute of India चले गए। लंबे संघर्ष के बाद Mithun Chakraborty ने साल 1976 में मृणाल सेन की बंगाली फ़िल्म मृगया से अभिनय की शुरुआत की थी। इस फ़िल्म के लिए उन्हें बेस्ट एक्टर का नेशनल फ़िल्म अवार्ड भी मिला और इसके बाद Mithun Chakraborty ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। उनकी बॉलीवुड डेब्यू फ़िल्म दो अनजाने थी। इस फ़िल्म में उनका बहुत छोटा रोल था। इसके बाद उन्होंने तेरे प्यार में, प्रेम विवाह, हम पाँच, डिस्को डांसर, हमसे है जमाना, घर एक मंदिर, अग्निपथ, तितली, गोलमाल तीन, खिलाड़ी सात सौ छियासी और the Tashkent files में काम किया। अमान इकबाल एक भारतीय अभिनेता, लेखक और उत्तर भारत के एक स्वतंत्र फ़िल्म निर्माता हैं और मुंबई में स्थित हैं। वह हिंदी फ़िल्म उद्योग में कास्टिंग डायरेक्टर के रूप में भी काम करते हैं। उनका जन्म उत्तर प्रदेश राज्य में हुआ था और उन्होंने 2012 में आईना थिएटर सोसाइटी के साथ अपने अभिनय करियर की शुरुआत की थी। उन्होंने यूनेस्को और अन्य प्रतिष्ठित संगठन के निदेशक और लेखक के रूप में कई वृत्तचित्रों पर भी काम किया है।
पल्लवी जोशी एक भारतीय फ़िल्म और टेलीविज़न अभिनेत्री हैं। उन्होंने कम उम्र में ही स्टेज पर परफॉर्म करना शुरू कर दिया था। उन्होंने बाल कलाकार के रूप में बदला और आदमी सड़क का जैसी फ़िल्मों में अभिनय किया। उसके बाद उन्होंने बॉलीवुड में कई सारी फ़िल्में की और बॉलीवुड में अपना नाम कमाया। पल्लवी को फ़िल्म द ताशकंद फाइल्स के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का सड़सठवां राष्ट्रीय फ़िल्म अवार्ड से सम्मानित किया गया है। व्यक्तिगत जीवन उन्होंने भारतीय फ़िल्म निर्माता विवेक अग्निहोत्री से शादी की है और उनके दो बच्चे हैं। वह बाल अभिनेता मास्टर अलंकार जोशी की बहन है।
मंडलेकर एक भारतीय अभिनेता, लेखक और मंच निर्देशक हैं, जो ज्यादातर मराठी मनोरंजन उद्योग में सक्रिय हैं। वह फर्जंद, फतेशिकास्ट और पवनखिंड में अपने काम के लिए जाने जाते हैं। जन्म 2 फरवरी उन्नीस सौ उन्यासी, उम्र 43 वर्ष।